हेलो नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तो आज का हमारा टॉपिक है cent personal loan scheme. ये personal loan scheme है central bank of india की। तो जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, state bank of india personal loan, PNB personal loan, bank of Baroda personal loan, या हर तरह के जो कमर्शियल बैंक हैं उनके personal loan scheme से हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं। इसके अलावा loan against property, loan against property rental, education loans, personal vehicle loans, commercial vehicle loans, two wheelers, home loans. दोस्तों हर तरह के loan स्कीम्स पे आपको हमारे चैनल पे अलग प्लेलिस्ट मिल जाएगी जो कि हम रेगुलर अपडेट करते रहते हैं। तो आप इनमें से कोई भी loan लेने की सोचे तो एक बार इन वीडियोस को ज़रूर देख लें ताकि आप इनमें से जो बेस्ट स्कीम है वो चूज़ कर पाएँ। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप central bank of india personal loan scheme को कैसे अवेल कर सकते हैं, कितना maximum loan दिया जाएगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन ली जाएगी, क्या interest rate है, क्या security है, margin है, और इसके अलावा आपसे क्या-क्या चार्जेस लिए जाएंगे। मैं हूं आपका दोस्त रोहित, स्वागत करता हूं आप सबका टेकी पंडित में, और जुड़ रही है हमारे साथ ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों central bank of india personal loan यानी कि cent personal loan scheme, तो इसका पर्पस क्या है? तो दोस्तों personal loan आप चाहे central bank of india से लें या किसी भी कमर्शियल बैंक से लें तो पर्पस सेम ही रहता है कि आप किसी भी अपने इमीडिएट नीड को पूरा करने के लिए इस loan को अवेल कर सकते हैं, चाहे आपकी अपनी एजुकेशन हो या आपके चाइल्ड की एजुकेशन हो, कोई मेडिकल रिक्वायरमेंट हो फैमिली में, मैरिज हो, या कोई भी डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट हो, या कोई अर्जेंट कोई आपकी लाइबिलिटी हो जो आपने पे करनी हो, तो किसी भी तरीके की लेजिटिमेट नीड को पूरा करने के लिए आप इस loan को अवेल कर सकते हैं। हाँ, कुछ कुछ चीज़ें इसमें जो अलाउड नहीं है एक्टिविटीज़, वो गैम्बलिंग वगैरह, वो तो ऐसे भी आप, मतलब आपसे कोई एंड यूज़ वेरिफिकेशन नहीं होता, लेकिन बैंक यही कहता है कि आप जो पैसा ले रहे हैं इसको लेजिटिमेट यूज़ के लिए इस्तेमाल करें। eligibility criteria क्या रहेगा cent personal loan scheme का? तो कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट के पर, परमानेंट एम्प्लॉयज़ जिनका जॉब में एक साल पूरा हो गया हो, तो वो लोग इस loan स्कीम में अवेल कर सकते हैं। उसके अलावा confirmed employee, permanent employee Indian multinational companies के जिनके कम से कम तीन साल पूरे हो गए हों, तो किसी एमएनसी में कॉर्पोरेट में काम करते हैं तो आपके तीन साल पूरे हो गए तो आप भी एलिजिबल हैं।
तो गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों तरह के एम्प्लॉयज़ जो हैं सैलरीड, वो इस लोन स्कीम को अवेल करने के लिए एलिजिबल हैं। तो क्वांटम कितना रहेगा इस लोन स्कीम में? मैक्सिमम आपको जो loan दिया जाएगा वो है 20 multiplied by your gross monthly salary. अपनी ग्रॉस जितनी भी आपकी मंथली सैलरी है विदाउट एनी डिडक्शन जितनी ग्रॉस है उसको 20 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो उतना ही loan मैक्सिमम इस लोन स्कीम में आपको मिलेगा। हाँ, बट इस इस पे एक सीलिंग रखी गई है, मैक्सिमम कैप रखा गया है टेन लाख का, तो टेन लाख से ज़्यादा नहीं बनेगा। अगर आपकी ग्रॉस मंथली सैलरी को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करने के बाद फिफ्टीन लैक्स बनता है तब भी आपको टेन लाख ही मिलेगा, क्योंकि मैक्सिमम कैप जो रखा गया है वो टेन लैक्स का है। हाँ, अगर आपका कम है ट्वेंटी मल्टीप्लाई भी और ग्रॉस मंथली सैलरी अगर सेवन लाख बनता है तो आपको सेवन लाख ही मिलेगा, टेन लाख नहीं मिलेगा। तो टेन लाख का मैक्सिमम कैप रखा गया है, बाकी आप अपनी ग्रॉस मंथली सैलरी को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर लीजिए। उसके अलावा मिनिमम टेक होम पे तो फोर्टी परसेंट रखी गई है इस केस में। तो ये आरबीआई की गाइडलाइन है, तो मिनिमम टेक होम पे ज़रूर होनी चाहिए। तो इस केस में फोर्टी परसेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि फोर्टी परसेंट सैलरी आपको सेव करके घर पे ले जानी होगी, बाकी का जो पार्ट बचेगा उसी में से आपको ये वाली ईएमआई, उसके अलावा अगर आपकी कोई और ईएमआई है या कोई और आपके खर्चे हैं जो रेगुलर हैं जैसे कि एलआईसी पॉलिसी या कोई और आपने कोई ऑब्लिगेशन है आपकी, तो वो सारी सिक्सटी परसेंट पार्ट में से पे होंगी, फोर्टी परसेंट आपको सेव करना होगा। फॉर एग्जांपल अगर आपकी सैलरी है ट्वेंटी थाउजेंड तो फोर्टी परसेंट उसका एट थाउजेंड आपको घर पे लेके जाना होगा, बाकी के ट्वेल्व थाउजेंड में से ही आपको ये वाली ईएमआई और इसके अलावा अगर आपकी ऑलरेडी कोई रनिंग ईएमआई है, एलआईसी की इंस्टॉलमेंट है, तो वो सब उस ट्वेल्व थाउजेंड में से पे होंगी। तो डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या रिक्वायर्ड है इसके लिए? तो सबसे पहले तो बोरोवर का केवाईसी चाहिए होगा, जो loan लेने जा रहा है उनका एड्रेस प्रूफ। एड्रेस प्रूफ पे आप दे सकते हैं passport, piped gas connection bill, electricity bill, water bill, landline telephone bill. उसके अलावा आपको देना पड़ेगा अपना आईडी प्रूफ। आईडी प्रूफ में आप दे सकते हैं PAN card, voter card, driving licence. But PAN card जो है वो मैंडेटरी है, क्योंकि पैन कार्ड से ही आपका सिबिल स्कोर जनरेट होगा और उसी पे डिपेंड करेगा आपको loan दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा, क्योंकि सिबिल स्कोर में आपकी जो रीपेमेंट हिस्ट्री होती है वो रिफ्लेक्ट करती है आपने हिस्ट्री में कितने loan लिए हैं, कैसे कैसे रीपे किए हैं। अगर आपने कोई loan रीपे नहीं किया है अच्छे से, या आपने कोई loan एनपीए किया है या कोई loan एडजस्ट किया है, तो वो सब उसमें रिफ्लेक्ट हो जाएगा। फिर ये बैंक की डिस्क्रिप्शन होगी वो loan देगा आपको या नहीं देगा। बट हाँ, अगर आपको कोई एनपीए है तो आपको शायद कोई भी बैंक loan नहीं देगा। अगर आपका कुछ एडजस्टमेंट वगैरह है या कुछ आपने loan पे कर दिया है वो तब भी रिफ्लेक्ट कर रहा है, तो बैंक से आप एनओसी लेके दे सकते हैं। उसके बाद आपको इनकम प्रूफ देना होगा। इनकम प्रूफ डिपेंड करेगा आपके प्रोफेशन पे, बट इसमें तो ये मोस्टली सैलरीड के लिए ही loan है, तो आपको लेटेस्ट तीन सैलरी स्लिप्स देनी होंगी अपने इंस्टीट्यूशन से लेके। सैलरी स्लिप्स के अलावा फॉर्म 16 या आईटीआर की कॉपीज देनी होंगी। उसके अलावा आपको बैंक स्टेटमेंट देनी होगी लास्ट सिक्स मंथ्स की, अगर आप किसी और बैंक में आपकी सैलरी है तो। तो बट बैंक्स जो हैं personal loan के लिए यही प्रेफर करते हैं कि उनके पास जिनकी सैलरी है वो उनको ही ज़्यादातर personal loan ऑफर करते हैं। interest rate क्या चार्ज कर रहा है central bank of india personal loan के लिए? लो कैटेगरी और मीडियम रिस्क कैटेगरी, दो तरह की कैटेगरीज बनाई गई हैं central bank of india के द्वारा। तो ये कैटेगरीज में भी डिपेंड करता है कि आपका बैंक के साथ रिलेशन किस तरीके का है, आपका सिबिल स्कोर किस तरीके का है और आपका इनकम सोर्स किस तरीके का है, उसी के डिपेंड करके ये दो कैटेगरीज बनी हैं। तो लो कैटेगरी में जो, लो रिस्क कैटेगरी में जो परसेंटेज आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको देना पड़ रहा है वो है 9.85 और मीडियम रिस्क कैटेगरी में 10.05। तो दोस्तों ये रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है ये अभी के लेटेस्ट रेट्स हैं। ये मे भी अब अगर आज भी शायद बैंक में पूछने जाएं तो कुछ और रेट्स हो सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो मैंने कल बनाया था तो ये रेट्स जो होते हैं ये चेंज होते रहते हैं, तो ये कभी भी सेम नहीं रहते। आप जब भी loan लेने की सोचते हैं interest rate एक बार वेबसाइट पे जाके चेक कर लें या बैंक पे जाके एक बार कंफर्म कर लें, क्योंकि rates are always subject to change. क्योंकि कई बार मुझे लोग बोलते हैं कि आपने इतना रेट बताया है लेकिन एट प्रेजेंट ये रेट नहीं है, तो रेट्स जो हैं वो चेंज होते रहते हैं। हाँ, बट ये ऑथेंटिक हैं, मैंने इनकी बैंक की वेबसाइट से ही उठाए हैं, बट ये चेंज होते रहते हैं। तो रीपेमेंट पीरियड कितना रहेगा इस लोन स्कीम के लिए? 48 EMIs, यानी कि चार साल में आपको ये loan देना होगा इक्वल EMIs में। हाँ, बट ये कुछ बैंक्स जो हैं आपको पाँच साल का पीरियड देते हैं, बट सेंट्रल बैंक का आपको चार साल का ही टाइम दे रहा है इस loan को रिपे करने के लिए। हाँ, इस loan में कुछ किसी तरह का कोई हॉलीडे पीरियड नहीं होता है। हाँ, इसका डिसबर्समेंट जो होगा वो वन गो में हो जाएगा और इसका जो पैसा है वो सीधा कस्टमर के अकाउंट में जाएगा। ऐसा नहीं है कि किसी जैसे एजुकेशन loan में होता है कॉलेज को जाता है, कार loan में सीधा वेंडर को जाता है। इसमें जो होता है वो सीधा डिसबर्समेंट कस्टमर के अकाउंट में कर दिया जाता है, फिर उसकी मर्जी है वो पैसा जैसे चाहे यूज़ कर सकता है।
और margin इसमें किसी तरह का कोई चीज़ नहीं रहता, ना ही इस loan में कोई खास security है। बस साइन करवाए जाते हैं और या एम्प्लॉयर से कोई चेक ऑफ फैसिलिटी अगर अवेलेबल है तो वो ली जाती है, अदरवाइज कोई security इस loan में नहीं है। ये सबसे रिस्की loan होता है from the bank's point of view, तो इसलिए कंपैरेटिवली जो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी रहता है वो बाकी loan के मुकाबले हल्का सा ज़्यादा रहता है। तो चार्जेस क्या हैं इस loan स्कीम के लिए? जो central bank of india आपसे चार्ज करेगा 500 प्लस जीएसटी। तो ये चार्जेस भी जो चेंज होते रहते हैं और बहुत बार चार्जेस का वेवर होता है। तो आप जब भी loan लें एक बार बैंक से कंफर्म कर लें, और वेवर होगा तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, बेनिफिट होगा, ये चार्जेस भी आपके बच जाएंगे। इसके अलावा स्टैम्प ड्यूटी भी बैंक आपसे डिमांड कर सकता है, ये वेरी करता है state to state, time to time, कि हर एक स्टेट की अलग स्टैम्प ड्यूटी है और वो भी loans पे एप्लीकेबल होती है। तो ये था central bank of india personal loan scheme. दोस्तों कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो, कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching video.